Hey guys welcome back to Amplifier Connection. तो गाइस कैसे हो? और जिन्होंने भी ये बोर्ड लिया है वो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लेना, क्योंकि मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं पुराने और जितने भी कस्टमर्स हैं पुराने, उनको सबको पता है इस बोर्ड की डिटेल्स के बारे में। और जितने भी नए बंदे आए हैं जिन्होंने नहीं पता इसके बारे में कि ये बोर्ड किस तरीके से काम करता है, कितनी आउटपुट है, कितनी वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगाना है, कौन से स्पीकर लगाने हैं, तो जिनको ये सब चीज़ें नहीं पता वो इस वीडियो को कंप्लीट देख ले और उसके बाद ही इसके साथ छेड़छाड़ करें, ठीक है। क्योंकि लोगों को क्या होता है, जुगाड़ करना बहुत पसंद होता है, छेड़छाड़ मतलब इंजीनियर बन जाते हैं एक तरीके से, ठीक है। तो वो चीज़ें आपको नहीं करनी है, क्योंकि ये जो बोर्ड है ये काफ़ी ज़्यादा पावर का बोर्ड है। और कुछ कुछ जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, चौवालीस चालीस तीस पचपन मतलब इनके साथ कंपेयर करते हैं कि वैसा ही होगा तो हमें चाहिए सर बताओ कितने का है, मेरे को आठ इंच के स्पीकर यूज़ करना है, मेरे को दस इंच के स्पीकर चलाने हैं। क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, मैं बोल देता हूँ वीडियो में कि ये जो बोर्ड है इसके अंदर काफ़ी अच्छी बेस है, तो लोग समझ जाते हैं कि भाई स्पीकर कोई भी हो, ठीक है, बोर्ड ये लेंगे तो बेस अच्छी ही आएगी, ठीक है। ध्यान से सुन लेना मेरी बातों को। लोग सोचते हैं कि स्पीकर कोई भी हो, ये बोर्ड ले लिया तो बेस अच्छी ही आएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी जो 500 वोल्ट की सेल हमने निकाली थी अभी भी चल ही रही है, अगर आपको ऑर्डर करना है तो कर सकते हो। तो उसमें क्या है, एक बंदे के पास बोर्ड पहुंच चुका है, तो उसने क्या किया, इसके ऊपर आठ इंच के स्पीकर लगा दिए, जो एक मिनट भी नहीं चले वो उड़ गए, ठीक है। तो भाई ये आठ इंच के स्पीकर्स के लिए नहीं है बोर्ड, ये डीजे का जो एम्पलीफायर होता है, आपने पीबीटी 501 देखा होगा स्ट्रेंजर का, तो उसके हिसाब किताब का ये बोर्ड है। और कई बंदे उससे कंपेयर भी करते हैं कि सर जो पीबीटी 501 होता है, 500 वोल्ट का जो एम्पलीफायर है डीजे वाला, क्या ये उसका मुकाबला कर सकता है? भाई एक काम करो, आप इसको उसके साइड में रख के चला के देख लेना, तो आपको पता चल जाएगा कि ये उसका मुकाबला कर सकता है या नहीं कर सकता, ठीक है। <clears throat> तो इसकी जो डिटेल्स है वो मैं बता देता हूँ एक बार। तो ये जो बोर्ड है ये प्योर 500 वोल्ट आरएमएस का है, ये 500 वोल्ट से भी ज़्यादा ही आरएमएस दे देगा अगर आप इस पर अच्छी खासी जो पावर सप्लाई है वो आप लगाओगे तो। और एक चीज़ ये होती है कि बंदे क्या करते हैं, मैंने बोल दिया कि भाई इस पर पचपन जीरो पचपन का ट्रांसफार्मर लगेगा, तो ट्रांसफार्मर को डायरेक्ट इन्वायरो से कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको डायरेक्ट एसी वोल्ट नहीं देनी है इसको, आपको डीसी वोल्ट इसको देनी है। तो डीसी वोल्ट के लिए आपको देनी पड़ेगी ये पावर सप्लाई, इस पावर सप्लाई के ऊपर ट्रांसफार्मर लगाना है। यहाँ पे जो ये टर्मिनल देख रहे हो आप, इन पे लगेगा पचपन जीरो पचपन, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आएगी आउटपुट प्लस माइनस और ग्राउंड डीसी बन के यहाँ से आएगी। तो इसके अंदर चार कैपेसिटर लगे हुए हैं, देख सकते हो, दस हज़ार माइक्रोफैड के। तो आपको इसी तरीके की, अगर मेरे से लेना चाह रहे हो तो मेरे से ले लो, अगर कहीं से भी ले रहे हो तो आपको इसी तरीके की पावर सप्लाई लेनी है, यानी कि कैपेसिटर उसके अंदर दस हज़ार माइक्रोफैड के होने चाहिए, ठीक है। इससे कम माइक्रोफैड के कैपेसिटर वाली जो पावर सप्लाई है वो मत लेना कहीं से भी, मैं आपको बता रहा हूँ पहले से ही। और कई बंदे पूछते हैं कि सर क्या ये चौबीस जीरो चौबीस तीस जीरो तीस पे <clears throat> नहीं चल पाएगा? तो ये भाई बीस जीरो बीस पे भी चलेगा, चलने को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसी के हिसाब से फिर ये आपको पावर देगा, प्रॉपर पावर ये आपको नहीं दे पाएगा। कुछ बंदे ये भी सोचते हैं कि जो पुराने ट्रांसफार्मर उनके पास पड़े हैं बारह जीरो बारह के या अठारह जीरो अठारह के, तो उन पे चला लेंगे। तो भाई उन पे चला लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आउटपुट आपको वही मिलेगा चवालीस चालीस तीस पचपन के हिसाब किताब का, ठीक है। अगर आपको इससे प्रॉपर आउटपुट चाहिए तो आपको इस पर पचपन जीरो पचपन का ट्रांसफार्मर या पचास जीरो पचास का तो लगाना ही पड़ेगा, और कम से कम भी दस एम्पियर का, आठ या दस एम्पियर का ट्रांसफार्मर आपको इस पर लगाना पड़ेगा, तब जाके आपको बढ़िया वाली आउटपुट मिलेगी। और अभी बात करते हैं बेस की कि भाई बेस के लिए क्या करना है। तो बेस के लिए भाई अगर आपको एक अच्छी खासी बेस चाहिए, या तो आप इस पर सबवूफर यूज कर लो, ठीक है, या फिर आपको मान लो सबवूफर यूज नहीं करना, आपको स्पीकर यूज करने हैं, तो भाई पंद्रह पंद्रह इंची के दो स्पीकर यूज करो आप इस पर, ठीक है। ढाई सौ ढाई सौ तीन सौ तीन सौ वोट के जो पंद्रह इंची के स्पीकर आते हैं ना मिड बेस वाले, वो आप इस पे यूज करो, साथ में ट्विटर का यूज करो, तो आपको एक अच्छी खासी और बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगी इस बोर्ड से, ठीक है। अब ये भी होता है, मान लो आप कोई प्रीएम्प यूज कर रहे हो इस पर, ठीक है, अगर वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है तो ये चीज़ें भी देखनी है। तो आपको एक बेस ट्रेबल जो होता है वो भी लेना पड़ेगा अच्छी क्वालिटी का। जो आईसी होती है ना जिसके अंदर पचपन जी, पचपन बत्तीस या पैंतालीस अट्ठावन टी एल जीरो बहत्तर, ठीक है, इस तरीके की जो आईसी होती हैं तो वो आपको बेस ट्रेबल ले लेना है। तो उसके बाद एक जो परफॉर्मेंस मिलेगी आपको इससे, वो मतलब घर हिलाने वाली मिलेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपके जो बर्तन हैं वो भी गिरेंगे इससे, ठीक है, अगर पंद्रह पंद्रह इंची के स्पीकर आप इस पे यूज़ करते हो तो। और पंद्रह इंची के कितने स्पीकर यूज़ करें ये भी क्वेश्चन रहता है। तो पंद्रह इंची के जो स्पीकर हैं गाइज वो आप चार भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन जो ओम है वो आपको फोर ओम रखना है। और फोर ओम ना रखो, टू ओम रख रख सकते हो, लेकिन उसके फिर आपको इसको कूलिंग देनी पड़ेगी, बढ़िया वाली फ़ैन लगाने पड़ेंगे इस पर, कम से कम भी तीन चार फ़ैन आपको इस पर लगाने पड़ेंगे, क्योंकि जो ओम है अगर वो घटाओगे तो जो एम्पलीफायर की हीटिंग है वो ज़्यादा हो जाती है, ज़्यादा हीट होने लगता है, आउटपुट बढ़ जाती है, हीट ज़्यादा करने लग जाता है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब रहेगा इसका। और जितनी बातें मैंने इसके बारे में बताई हैं उनको थोड़ा सा ध्यान रख लेना, उसके बाद ही बोर्ड को असेंबल करना कहीं भी, ठीक है। और ये जो आठ आठ इंच वाले हैं भाई वो उनको छोड़ दो, उनका ज़माना जा चुका है। अब बारह बारह पंद्रह पंद्रह इंच भी आ जाओ अगर आपको अच्छी आउटपुट और अच्छा जो साउंड है वो चाहिए तो। ठीक है, तो गाइज़ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।